कि यह गाई मेरा नमारे शुबरम टिम्बुरकर हमने अमारी इंवर्मेंट की लेक्चर सीरी स्टार्ट की ठीक है और हमारे तक्रिबन थ्री या तीन चार आइगेस थ्री लेक्चर हो चुग है यह मारा लेक्चर नमबर फॉर्ट है एक्स तर्म ने सौरी माई कंटीनिव नही हो जाएगा और इट इस फ्री फॉर अल ऐसा नहीं है कि अभी मत कुछ दिन बाद यह यह पेड वगिर हो जाएगा है सब के लिए और यह मारा जैसा कोर्स कंप्लीट हो जागा तो इसका मतलब यह नहीं कि हम इस पर बात करना चुड़ देंगे इतने भी हमारे करेंट अफे रॉटमेंगों थीअद में डिवाइड करेंगे फ़हा एकोल Thousand अनुद को अने कि द दूसरा होगा हमारा ऊएड़िय। और थरब होगामरा मारम क्लायमेट चेंज तो एकोलोज एको सिस्टम बायोडिवरसिटी और क्लाइमेट चेंज इसको हम इन्वर्मेंट को डिवाड करने वाले और फिर हमने स्टार्ड किया था आपका एकोलोजी एंड एको सिस्टम और हमने देखा था इनके बीच में क्या होते है कुछ ऑर्गनेजेशन होते हैं जिसको हम कहते हैं पहला इंडिविज्वल तो इंडिविज्वल मतलब क्या होता है कोई एक सिंगल स्पिसीज का कोई एक इंडिविज्वल मतलब एक सिंगल और्गानिजम मतलब जैसे हम हमारा इस जंप ले लेते हैं तो हम क्या है एक इंडिविज़वल अगर ऐसे बहुत सारी इंडिविज़वल एक जगा पे है ठीक है, same species के ठीक है तो हम इसको कहेंगे आपकी population इतना कर लेता हमने और अगर यही species इसको क्या कहेंगे आपका population अगर मान लोड़ डिफ्रेंट species का group है यहाँ पेड़ भी है पेड़ की species है कुछ आनिमल है, animal species है human है तो ऐसे ग्रूप कहेंगे आपकी community community तो क्या होता है इंडिविज़वल इंडिविज़वल से फिर हमने देखा था population, population से अपकी क्या होता ही community यह सब हमने देख लिया था और उसके बाद हमने इनके example, हमने species को फिर डिफेंड किया था और species को फिर हमने फिर से कैटेगराइज किया था पाच शीचों में जिसमें था आपकी पहले नेटिव, non-native में हमने देखा था कुस एक्जामपल की cotton नेटिव है की non-native है प्र टी, coffee इनके बारे में उनने बात केर ली थी potato के बारे में बात किया था हमने और हमने जाना था कि इनमें से कोंसा नेटिव है तो बस तीन चीजे नेटिव रहा तो वो उसी हैबिटेट में इवल्ड भी है उसको एक्स्टरनली इंपोज नहीं किया गया है ठीक है और उससे किसी दूसरी जो जितने भी जापकी स्पीसिज है उसका कोई इफेक्ट नहीं गिल रहा है बैड इफेक्ट तो उसको कहते हैं आ पिर आइब अगया कि नौनिट फासिन फीराव नहिर सकति किस्ट्ण help इस की सिके वादल है एक फुस्ते कि फ्लैक्ट अर्ट कहा सबसे ज्यादा है यह मैं अपका प्यारा भारत भारत और वेश्टरण खालन इस तनल याच त्रम में देखा ता कि हमारा बैसटर अईज सुन्दा लैंड यह हमारे क्या है इंडेमिक सबसे ज्याते इंडेमिक हम इन तीन जगा पर देखने के में लगा एक दो और तीन यह भी हमने देख लिया था अगर आपने नहीं देखा होगा तो प्रिवेस लेक्चर देख लो बस चीजे क्लियर कर लो ठीक है और अभी मैं वह कि कि अ में तो हम पुलुटेंट के बहरे में देख लिए हो और में लेका था हुँका बाइयो कंसंट्रेशन और brick तो बाइयो क्यों मेरेशन मतलब किया होँदéo कि जब आपके खाने में कोई पूलूटेंट आ जाता है हम इसको क्या कर द menjadi सब्से Ohh डेफिनेशन कि जब कोई pollutant आपके food chain में एंटर कर लेता है यह हमने देखा था फिर हमने देखा कि क्या होद आपका बाइन मैगनिफिकेशन और यह वर्क कैसे करता है इससे क्या हम सोते यह सब हमने पिछले लेक्चर में देख लिया था और यह जो बारा बारा पॉलूटंट है उनके बारे में अभी पढ़ेंगे थोड़ी जी दिन मैं तो लेसगे स्टाटेड्स तो पॉलूटंट जो भी है उनसे क्छत्रा क्या है अगर हमारी बॉड़ी में जा रहे तो से मतलब हमें हमकिया है अब धूरूप Engineering फैट ऌके बंधिमेद और ज्यादा दिन अगर वो तो मतलब लॉंग लिवड होता है जैसे कि आप जानते यह लॉंग लॉड तो वो ज्यादा दिन आपके बॉडी में रहेंगे वह ज्यादा फैट में वह एबजब हो गया अभी वह क्या करेंगे आपको आपकी बॉडी में बाद इफेक्स डालेंगे जैसे मतलब मानलो आपकी और फर्टिलिटी डिश्टप करेंगे आपका ब्रेन के फंक्शनींग डिश्टब हो जाएगी आपको ब्रीस्ट कैंसर वगेरा फ्य मनें ज़्यादा देखने को इसा था और हमेंगी तो कैंसर के बहुत सारी चैंसे बहुत जाते क्यों क्यूआ खान और जैसे हम ट्रॉफिक में उपर बढ़ेंगे क्या होगा मैगनिफेकेशन ओपर बढ़ेगा तो अगर मान लो कि ग्रास को कौन खाएगा ग्रास को खाएगी है हमारी बक्रिया अगर मान लो गास पेस्टिसाइड छिड़का हुआ है बक्री ने खाली गास तो गास से बक्री में क्या जाएगा अभी वो पूरा पॉलुटन्ट जाएगा तो अगर एक पौधे पर एक ग्राम का पॉलुटन्ट था ठीक है तो बक्री एक पौधा खाके रुक नहीं जाएगी बक्री खाएगी पाच पौधे तो उसमें कितना पॉलुटन्ट चला गया पाच ग्राम का बराबर अभी बक्री को कौन खाएगा हम लोग खाएगे ठीक इनब बक्री खा देरो तो हो सकता आने कि अपने मतलब इतना मास खाले ल्याख अ फज thuag लो थो फज में Ub時二 मेंहें उत्म फ्जमी तो 25 वाला पॉलाटमेंट आपंडल समुड़ेंट आप में जा रहा है और उस तो लुबल होने के खारण के होगे आपके फैट में अकुमिलेट हो जाएंगे जिससे आपको फिर कैंसर होता है और अगर मान लो वो पॉलुटेंट फीमेल में है अगर प्रेग्न फीमेल है तो उसमें अगर पॉलुटेंट है जब बच्चे को बर्थ देगी तो उसको ला जाएगा बच्चे में तो इससे क्या होता है फिर डिस ओर्डर मतलब बच्चे का सर बढ़ा हो गया और पुछ अगई आती है ठीक है हम आगे पढ़ने वाले इसमें और सबसे ज़्यादा यह देखने को मिल रहा हमें केरला में और केरला में सबसे ज़्यादा क्यों है उसका भी रिजन जानेंगे हैं तो सो जस्ट अभी जान लो की concentration कहीं से हो रहा है Magnification कहीं से हो रहा है और accumulation कहीं से हो रहा है तो मिल्क मदर मिल्क से किसको transfer हो रहा है यह baby को रहा है तो इस देर मोबाइल दे विल transfer from lower to higher topic level हमने देख लिया कि यह आपकी traffic level होता है यह traffic होते है जैसे आप उपर उपर बढ़ोगे ट्रॉपिक नियारो हो रही जा रहा है और concentration क्या होगा बढ़ेगा तो कौन से ऐसे pollutant है जिन से हमें रिस्क है इनके बारे में जान लो तो DDT DDT मतलब होता है Dichloro Diphenyl Trichloro Ethan क्या होता है DDT यह मतलब Dichloro Diphenyl Trichloro Ethan तो DDT जिसने बना था ना उसको मिला था Nobel Prize अभी DDT का वर्क क्या है उसको जान ले था DDT स्प्रे किया जाता है mosquito's की जो population उनको control करने के लिए तो एडिस से क्या होता है आपका chicken गुनिया देंगी ठीक है तो उनसे बचने के लिए एडिस जो मॉस्कीट है उनकी population को control करना पड़ेगा तो उसके लिए DDT बना था एक पेस्टिसाइड है और इंसेक्टिसाइड भी है दोनों है तो अगर question में आ गया कि what is DDT पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड तो इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड दोनों है ठीक है एक आप पर एक प्रिलिम्स का question दो गया अभी आगे सुनों तो डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इतिन मतलब DDT जिसने बनाया था उसको नोबल प्रेज मिला क्यों क्योंकि सर आपने मॉस्किटोस की पॉपुलेशन कंट्रोल करने में मदद किये और मॉस्किटोस से कौन से कौन से डिसिस फ्रेंट आपको तो पता ही है चिकन गुझा मलेरिया डेंगी वगरा सभी तो उनको कैमिल गया था सैके की से नोबल प्रेज फिर ए मैडम के एक इंटमेश्क जनका नाम था भी Chloe पॉआ है तक रचल कार्शन ने क्या कीया रचल कार्शन ने कीचास ने किताब किसका नाम था I साइलेंट स्प्रिंग और इस किताब ने बताया कि DDT के कारण कितने सारे हामस हो रहे हैं और फिर बाद में जब उन्होंने आनालिसिस करा तो उनको पता चल गा कि DDT ने जितने जाने बचाई नहीं है उससे ज्यादा DDT के कारण लोगों की जाने गई है इसलिए फिर नोबल कमिटी ने लोगों की माफी मागी और भूला किया माप करदो हमने किसी अलगी चीछ को नोबल प्राइज कमिटी ने उनसे मापी भी मागी लोगों से तो कौन सी बुँक ए सालेंट स्प्रिंग किसकी है राचल कारशन की और इसनिए क्या किया इंवर्म्ट मॉड्ट में इसे पर जान दिजेगा था कब चाहिज़ूइट क्या था आधा स्टाक्वूम कंवेंशनुद्स याजूत किया गया धार चीश्वूंद्स यजित किया था तुन कंवेंशन रच underestift ले गेशन क्या था चाहिए तूर्च कंवेंशनPLE या और DDT को भी कन्वेंशन में बैंग किया गया क्यों कि जितनी जाने बचाए नहीं जाने उसने के लिए पर इंडिया इंडिया कुंस रिजन में ट्रॉपिक रिजन में यहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है मांसिन के करण बारीज हीमिडिटी भी ज़्यादा ही रहते तो सब्सक्राइब होगी तो हमारे लोग यहां कि लोग मर जाएंगे तो इंडियन गवर्ण्मेंट ने बोला कि DDT से मरने सच्छा है सब्सक्राइब जाते हैं तो DDT के जो हामफुल इफेक्ट है उससे क्या होता है देखो इंपैक्ट देखो DDT का देख पार हो आपके हार्मोन ऄडिस्टरफ होते हैं आपके बिडर्अर मेंने में इनसमें इंफर्टिलिटी मतलब बांच पन आ जाता है वह आप स्प्रिंग पैदा नहीं कर भाता है इंड्रोक्रैन्व डिस्रप्स्य अपना हाँ इंट्टर्न अगांस है वह और हांऌ वह ζाते हैं आपको ब्रीस्ट कै तो धुआ क्या है डीडीटी है इंडिया ने डीडीटी को याज पेस्टी साइड बंद कर दिया कि ठीक है मतलब हम अभी क्या नहीं करेंगे इसको हमारे खेतों में यूज करेंगे जो पहले खेतों में और मच्चर का पॉपलेशन करने दोनों के लिए यूज कर आ जा रहा था तो अभी हमने क्या किया कि उसको एग्रिकल्चर यूज मतलब खेदों में यूज नहीं करेंगे उसका पर याज पेस्टी साइड तो बैन कर ले हमने पर याज इंसेक्टी साइड हम अभी भी उसको अगर डीडी से मानना है तो चलेगा यह हमारी पॉलिस है हिंदिया की अभी क्यों में पता नहीं अल्टरनेट तो उसका निकल जाना चाहिए था अभी तक क्या आया नहीं तो अगर डीडीडी इतना हम पूल है तो इसको प्रोडूस करेगा कौन सेफ गवर्मेंट तो गवर्मेंट की कौन सी बोडी उसको प्रोडूस करते है तो हिंदुस्तान इंसेक्टि साइड लिमिटेड यह बबलिक सेक्टर है और यही प्रोडूक्शन करता है डीडीडीडी का तो चार चीज़े, DDT का long form, dirty dozen क्या होते हैं, उसके बाद stock home convention कब हुआ था, और उसमें उन्होंने DDT को कब बैन किया, और government की कौन सा इसा public sector है जो DDT को manufacture करता है, ठीक है? और हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड लिमिटेड जो है वो किसके अंडर है वो अंडर है एक मिनिस्ट्री आप केमिकल्स एंड फर्टिलाजर के अंडर तो मिनिस्ट्री आप केमिकल्स एंड फर्टिलाजर के अंडर में आपकी हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड लिमिटेड इजनी क्लियर बस रटलो कैसे रटलो हो आपके अभी नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट पॉलूटेंट है हमारा एंडोसलपान हमने थोड़ी दिर बाएले बात किया था कि केरला में सबसे ज़्यादा हमें क्या देखना को मिलता है कैंसर ठीक ना केरला में हमें सबसे ज़्यादा कैंसर देखना को मिलता अभी ऐसा हो क्यों रहा है उसको जानो तो एंडोसलपान यह क्या है एक इंसेक्टिसाइड डिडिटी क्या है है इती जब POP मतलब Persistent Organic Pollutant तो POP क्या होते है जान लो तो जब Stockholm Convention आया था ठीक है Stockholm Convention क्यों है था टू प्रोटेक्ट human health and environment from POP मतलब Persistent Organic Pollutant जिनका हमारे अंदर accumulation होता है जिनसे magnification होता है उनको सभी को हम क्या कहते है ऊड़े POP अगर मानलों कोई harmed एगर water water sodium right तो क्या होगा आप पानी पी रहे हो तो समझ लो टीक है जबहरे सबस्क्राव में खारे उसमें और पूलुटैंद होगा अगर वह Water अगर तो आपको पसिनारा पसिन से याटशाब निकल जाएगा गुए व्टर सुलूबल था आप यूरिन के साथ भी निकल जाएगा ठीक है अगर व्टर सुलूबल ओ लोगा था हमें कोई होई ति नहीं है क्यों कि जैसे आपने उसको कंजूम किया वैसे वह आपके जैसे water loss होगा body से वैसे वह निकल जाएगा और अगर fat soluble होगा तो आपके fat में store रहेगा तो जीतने भी आपके fat soluble है उनको ban कर रहा है कौन Stockholm Convention जिससे ज्यादा harms है जैसे हमने DDT के देखा DDT को Nobel Prize Committee ने Nobel Prize दिया फिर उससे माफ्य होंगी लोगों से ठीक है और इंडोसलपान को बैड किया है Stockholm Convention में उसको याड किया गया 2017 में ठीक है और इंडोसलपान का impact क्या है देखो इंडोक्राइन हार्मोनल डिस्ट्रप्शन डिली से भी यह हो रहा था कैंसर इससे भी कैंसर हो रहा है physical and mental disorder जैसे हमने बात कर रहा था ठीक है इस गीवन लोग लेवल और गवर्मेंट अफ इंडिया अन्व बेसिक अफ टॉक्जी सीटी लेवल खेक है तो लेबल्स क्या होते बस थोड़ी दिर में पढ़ रहा है बस अभी के लिए जान लो कि toxicity label क्या होते है यह देखा हूं टॉक्जिसिटी लेबल तो यह गवर्मेंट आफ इंडिया ने सब जितने भी कमपनिया है जो फर्टिलाइजर बनाती है इंसेक्टिसाइड बनाती है ठीक है उनको बोला गया है कि आप लेबल करो toxicity लेबल के अनुजार ठीक है तो अगर जिन अछी लेवल मंताब चाय डेड़ लेबल नहीं ठीक है कि रेड़ लेबल मतलब एक ऐसा मार्क होता यह डाइमंट जोब बनाता है है ठीक है मे dunno । टो गर रेट कलर में यसा लोगोई बना तो इसको क्या खरेंगा अब ну मतलब हाइसतॉसンプ्यूश कीट्वीट फिर आता है यलो लेबल ठेक है है और फिराता ब्लूबल और उसके बाद आता है ग्रीन लेबल और साल फांको कौन सा लेबल मिला है यलो लेबल पक्का तो अगर आप mosquito मारने वाले हो जो आती है न हमारी लिक्विड ऑल आउट वगेरा की उसको चेक कर लेना आपको ऐसा एक सेब बना दिखेगा ठीक है यह सेम सेब बना दिखेगा उसमें देखना आपकी लेबल कुन सा है तो green label मतलब toxicity करम है इसका मतलब यह नहीं की green label ल थोड़ी से तो अंडर इंसेक्टिसाइड आक्ट आप 1971 कब आया था इंसेक्टिसाइड आक्ट आया था 1971 में और उसने कंपणी को mandatory क्या कि आप labels अपने प्रोड़क्ट में लगाओ कि डिपेंड आउन कि आपकी टॉक्जिसीटी लेबल क्या है तो सबसे ज्यादा जो टॉक्जिक है वो क्या है जिंग फॉस्फाइड ठीक है और यह कहां यूज करा जाता है जो हमारी चुए मारने वाली दवाई है उसमें और उसको मिला रेड लेबल तो टॉक्जिसीटी कितनी है आपको खुद ही जान लो ठीक है भूलकर भी अगर आपने चुए मानने वाली जो दवाई आते ना उसको कभी ऐसे खुले हाथ से मच्छो अगर छूबी लेया तो उसको एकदम अच्छे से साप करो ठीक है खुला किसी भी आपको लग गया तो देथ हो जाती है ठीक है और इसका प्रोडूसर कुन से सबसे ज़्यादा प्रोडूसर आपका जिंक पॉस्पाइट का चाइना चाइना हाईएस प्रोडूसर इन दे वर्ल्ड समझ रहे हो तो अभी आप देख लो कि क्या होता है इंडोसलफान केरला में सबसे ज़्यादा यूज होता है और क्यू नारियल के पेड़ों पे ठीक है तो गवर्मेंट तो बोल रहे है कि इंडोसलफान बैन करते बैन करते पर जैसी इंडोसलफान को बैन करा जाता है वहां के फार्मरी खुद धरने पर बैठ जाते तो इंडोसलफान की एक पिक्चर देख लो यह देखो बच्चे का सीर कितना बड़ा हो गया ठीक है बच्चे का सीर बड़ा हो गया मतलब इसका नहीं कि इसका ब्रेन डेवलप हो गया ज़्यादा बहुत बड़ा ब्रेन है ऐसा नहीं है ठीक है यह कि ववस्टमाद समाझ लोग कि एंग आब आम बीन लिटी जह चेज्ट एकशिस नहीं कि मतलब डूरीन नश्चाइक्ट है और सिर्का शेज बढ़ा है उसके यह ना कि ब्रेंक का सई दो करने और गवर्मेंट बूल रही है कि इसको बैन करते बैन करते पर बैन करने के लिए जैसे कोई वील आता है इस फारमरी उसके खड़े हो जाते है ठीक है समझ रहो तो इंडोसलपान के बारे में जान लिया टॉक्जीसिटी लेबल देख लिया हमने और जिंक फॉस्पाइट रेड लेवल और उसको कहा यूज करा जाता है और उसका प्रोडूसर वर्ल्ड में कोन है ठीक है इंसेक्टिसाइड आक्ट वह भी देख लेना और इंडो सलपान को कब याड किया था ओधेख लो स्टॉकम कंवेंशन कब आया था और उसने इंडो सल लेक्टि देख लेना यार पलूसर अपके लिए चाहिए जाईगा उसके बाद ये पार स्क्रीन्सेट ले लेना टगें कि अबम ने जाबल ओने अट सलें आँ तो वह देखा हमने इंडिया और नौध को यह क्यों नहीं बैन कर रहे हो भी देखा उसके बाद हमने देखा इंसेक्टिसाइड आक्ट उसके टॉक्षी लेबर ठीक है आशा कर दो आपको अच्छा लगा होगा और यह मत सोचो कि आपको मैं फ्री लेक्चर प्रोवाइड नह कहां से बढ़ेंगे तो ठीक है बिल्कुल टेंसर नहीं लेना मैं आपको पूरा इंवर्मेंट का कवर कर दूंगा उसके बाद अगर आपको लगे तो हम और कुछ सब्जेक्ट भी लेंगे